Today we are going to discuss about the topic your fifth lesson water for every household सभी के घर में क्या होता है पानी यूज होता है और वो कौन सी ज़रूरत है जिसके लिए हम पानी यूज करते हैं उनके बारे में आज हम पढ़ने जा रहे हैं So let's start the topic water for every household Can you recall आपको ये क्या करना है रिकॉल करना है What are the different purposes for which use we need water हमारे घर में सभी के घर में क्या होता है पानी यूज होता है और पानी का यूज किसले होता है वो सारी चीजों के लिए होता है So water used for cooking, drinking, washing cloth, washing containers ऐसे बहुत सारी कामों के लिए हम water का यूज करते है Can you tell? क्या आप बता सकते हो The picture below show of container used for storing water at all यहाँ पर आपको pictures दिखाई दे रही है जिसमें क्या करते है हम पानी store करके रखते है So यहाँ पर वो सारे containers आपको दिखाई दे रहे है Which of these have come into a use more recently? इन में से ऐसी कौन सी चीज है जो अभी अभी नई आई है जिसमें हम पानी store करके रखते है So आपको ऐसी कौन सी चीज है आपको दिखाई दे रहे है जो अभी नई आई है So यह water filter So अभी हम क्या करते है water filter का पानी यूज करते है और यह क्या है एक टंकी दी है जो अभी नई आई है So इन में हम क्या कर सकते है water filter करके पानी पी सकते है What material are used to make these different containers? इन सबी चीजों के लिए चीज़े बनाने के लिए क्या करते है कुछ ऐसा material यूज करता है जिनसे यह सारी चीज़े बनाई चाती है जैसे कि यह मटका है यह मटका किस से बनता है? मिट्टी से बनता है यह water filter किस से बनाया जाता है? यह plastic से बनाया जाता है यह अधन pot यह भी मिट्टी से बनाया जाता है यह tank plastic से बनाया जाती है यह steel से बनाया जाता है यह भी brass या copper से बनाया जाता है so various materials used for this container what are the advantages of having a lid and a tap on the container जो हम क्या करते हैं students की पानी पीने के लिए हम जो pot use करते हैं तो उन में क्या लगाते हैं tap लगाते हैं tap मतलब जो नल की तोटी है वो लगाते है तो वो क्यू लगाते हैं और जो हम क्या करते हैं पानी पीने के लिए भरते तो उसके उपर हम क्या करते हैं ढखकन ढख देते हैं ताकि उसमें कुछ कचरा न गीरे और पानी हमारा अच्छे से रहे और tap क्यो लगाते हैं ताकि हमें जितना पानी चाहिए उतना ही पानी हम ले सके और ज्यादा पानी वेस्ट न हो इसलिए टैप लगाई जाती है We need water all the time हमें क्या होती है पानी की जरूरत हमेशा होती है We have to store water in the house so that we can get it when we need it हमें बहुत सारी जरूरतों के लिए घर में पानी लगता है तो हम क्या करते है पानी जमा करके रखते है घर में Earlier brass and copper pots are well and earthen pots were used to store water पहले के जमाने में लोग क्या करते थे ब्रास के copper के इसमें पानी जमा करके रखते थे ओसे brass के copper के कहाते थे पीतल और तामबे के कहाते थे बरतन आते थे उस बरतन में वो लोग पानी जमा करके रखते थे तामबे और पितल का पानी पीना सहत के लिए बहुत अच्छा रहता है तो पहले के जमाने के लोग पितल और तामबे का पानी पिया करते थे Ask your parents or grandparents for names by which these different pots were known तो आपको क्या करना है आपके grandparents, मतलब दादा दीन और आपके माता-पिता को पूछना है कि आप जिस बरतन में पानी जमा करके रखते थे उस बरतन का नाम क्या है तो उनसे आपको पूछना है People also build tank in their houses to store water हम हमारे घर में पानी store करने के लिए क्या करते हैं? टंकी बनाते है, tank बनाते है ताकि उसमें एक-दो दीन पानी जमा रह सके Nowadays, steel or plastic is also used to make different containers और storing water अभी हमारे घरों में आपको क्या दिखाए देते हैं? Steel के बरतन दिखाए देते हैं, plastic के बरतन दिखाए देते हैं जो हम उनमें क्या करते हैं? Steel or plastic के बरतन में पानी store करके रखते हैं उसका ही पानी हम पीते हैं Understand students? इसी तरह हम बहुत सारे बरतनों का यूज पानी पीने के लिए करते हैं और बहुत सारी चीजों के लिए हम पानी का यूज करते हैं तो हमें क्या करना है? पानी को सेव करना है और अच्छे से रखना है ठीक है? Understand students?